जब भी हम फ़िश फ्राई या फ़िश करी बनाते हैं तो मसालों की अच्छी सी फ़िश के ऊपर कोटिंग नहीं हो पाती है, मतलब इसमें से पानी रिलीज होने लगता है। तो उससे बचने के लिए क्या करें, दो चम्मच बेसन डाल दीजिए। उसके बाद सारे मसाले ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो फिश में मसाले डालने के पहले दो चम्मच बेसन डाल देने से जो भी थोड़ा बहुत पानी रहेगा और फिश का जो मॉइस्चर रहेगा वो बेसन एब्जॉर्ब कर लेगा, जिससे कि इसमें से पानी रिलीज नहीं होगा। अब इसको पंद्रह से बीस मिनट भी रखेंगे ना मैरिनेशन के लिए, तब भी इसमें से पानी रिलीज नहीं होगा। ये देखिए, देख रहे हैं ना कितने बढ़िया से मसाले अच्छे से कोट हो गए हैं फिश के ऊपर और बिल्कुल भी पानी रिलीज नहीं हो रहा है। तब आप इसको ऐसे फ्राई कर सकते हैं। तो इसको बढ़िया से गरम गरम तेल में डालिएगा, एक तरफ से फ्राई होने के बाद दूसरी तरफ पलट दीजिएगा और ये जब दोनों तरफ से बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसको निकाल लीजिएगा। तो देखिए दोनों तरफ से कितने बढ़िया से क्रिस्प हो गए हैं, ये देखिए। और मसाले देख रहे हैं कितने बढ़िया से चिपके हुए हैं हर एक फिश के ऊपर और कितने बढ़िया से बिना नॉन स्टिक बर्तन के भी ये निकल जा रहे हैं। तो फिश को निकालने के लिए इस तरीके से जाली वाली स्पैचुला का यूज करिएगा, जो भी इनमें एक्स्ट्रा ऑयल आया रहेगा वो निकल जाएगा। तो इस टिप को फॉलो करके ढेर सारे फिश को आप फ्राई कर सकते हैं, बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा और एक भी फिश का पीस ना तो कढ़ाई में चिपकेगा ना टूटेगा और बिल्कुल भी ऑयली नहीं होगा। तो I hope ये टिप आपको बहुत पसंद आया होगा। कभी कभी ऐसा होता है जब भी हम मटन बनाते हैं मटन को पकने में ढेर सारा टाइम लग जाता है, तो उससे बचने के लिए प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करें और अपने मनपसंद मसालों को पहले भून करके इसमें मटन ऐड कर लीजिए। अब भुने हुए मसालों के साथ मटन को अच्छे से मिक्स करके 10 से 12 मिनट तक ढक करके पका लीजिए। ऐसा करने से मसालों का फ्लेवर मटन के अंदर बहुत ही अच्छे से चला भी जाता है और मटन 30% तक कुक भी हो जाता है। अब इसमें जितना आपको ग्रेवी के लिए पानी चाहिए उतना पानी डाल सकते हैं और डायरेक्ट प्रेशर कुकर का ढक्कन नहीं लगाना है पानी डालने के बाद। पहले एक उबाल आने दीजिए, उसके बाद इसमें प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे। ग्रेवी में उबाल आने पर एक बार चला लीजिए, उसके बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर स्टार्टिंग की दो सीटी मीडियम फ्लेम पर लगने दीजिए। उसके बाद लो फ्लेम पर इनको 15 मिनट तक पका लीजिए। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। जब प्रेशर अच्छे से निकल जाए तब प्रेशर कुकर का ढक्कन हटाइए और ये देखिए बहुत ही कम समय में टेस्टी मटन बनके रेडी हो जाएगा। लास्ट में इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर लीजिए और ढक करके दो मिनट तक छोड़ दीजिए। उसके बाद इंजॉय करिए। तो इस टिप को फॉलो करके बहुत ही डिलीशियस मटन बहुत ही कम समय में बना सकते हैं। कभी कभी ऐसा होता है जब भी हम अंडा करी बनाते हैं अंडा करी उतना ज़्यादा टेस्टी नहीं बनता है, चाहे हम कितना भी मेहनत कर लें। तो उसके लिए क्या करें, एक बॉयल अंडे को ऐसे घीस लीजिए। ऐसा करने से ग्रेवी हमारी बहुत ही गाढ़ी हो जाती है और जो ग्रेवी का टेस्ट है एकदम डबल हो जाता है। तो जितना आपको करी के लिए अंडा लेना हो उतना फ्राई कर लीजिए और एक अंडे को ऐसे बिना फ्राई किए ही बॉयल अंडे ऐसे घिस लीजिए। अब इसको मसालों के साथ दो से तीन मिनट तक भून लीजिए। उसके बाद इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल करके ढक करके मीडियम टू लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट तक पका लीजिए। उसके बाद देखिएगा ग्रेवी बहुत ही बढ़िया गाढ़ी हो जाएगी और देखने में बहुत ही टेम्पटिंग लगेगी। जिनको भी सर्व करेंगे सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे और पूछेंगे जरूर बनाए कैसे हैं। तो I hope ये टिप आपको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें। कभी कभी ऐसा होता है जब भी हम फूलगोभी की सब्जी बनाते हैं तो फूलगोभी करी में जाकर एकदम से टूट जाती है। तो उससे बचने के लिए फूलगोभी को पहले अच्छे से डीप फ्राई करें ऐसे।
तो जब ऐसे डीप फ्राई कर लेंगे ना तो फूलगोभी को किसी भी सब्जी में डालेंगे तो फूलगोभी बिल्कुल भी टूटेगी नहीं और सब्जी बहुत टेस्टी बनती है।
और फूलगोभी
गोभी के फूल को ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके फ्राई करें। अब आप अपने मनपसंद भुने हुए मसालों के साथ फूलगोभी को पहले अच्छे से भून लीजिए दो मिनट तक, ताकि जो मसालों का फ्लेवर है अच्छे से फूलगोभी के अंदर तक चला जाए और सब्जी बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होती है। जब दो से तीन मिनट इनको भून लेंगे उसके बाद इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालें, जितना आपको ग्रेवी रखना हो कम या ज़्यादा। अब इन सभी को अच्छे से मिला लीजिए और ग्रेवी में उबाल आने तक वेट करिए। ग्रेवी में उबाल आने पर एक बार अच्छे से चला लीजिए। अब इसको लो फ्लेम पर ढक करके 10 से 12 मिनट तक पकने दीजिए। 10 से 12 मिनट होने के बाद ये देखिए बिल्कुल भी फूलगोभी के पीस टूटे नहीं हैं, ये देखिए, और हमारी सुपर डिलीशियस फूलगोभी की सब्जी बनके रेडी है। लास्ट में इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल सकते हैं, अगर आपको हरा धनिया का फ्लेवर पसंद हो तो। अच्छे से मिला लीजिए और गर्मा गर्म आप सर्व करिए सुपर डिलीशियस फूलगोभी की सब्जी।
तो
फूलगोभी की सब्जी बनाते समय इस टिप को फॉलो करिए, बिल्कुल भी आपके फूलगोभी के फूल टूटेंगे नहीं और बिखरेंगे भी नहीं। कभी-कभी ऐसा होता है घर का खाना खा खा करके हम बोर हो जाते हैं और बाहर का खाना हमारे हेल्थ के लिए फायदेमंद है भी नहीं, तो क्यों ना हम घर के खाने को ही होटल और रेस्टोरेंट का स्वाद दें। तो इसके लिए बारह से पंद्रह काजू को पहले ड्राई पीस लीजिए, उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल करके इसको बढ़िया से पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। ये देखिए ऐसा। अब आप जो भी घर का खाना बनाए हो, चाहे वेज हो या नॉन वेज हो, उसमें इस पीसे हुए पेस्ट को ऐड कर लीजिए और दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर ढक करके पका लीजिए। पहले इनको अच्छे से मिला लीजिए, उसके बाद इनको लो फ्लेम पर ढक करके दो से तीन मिनट तक पका लीजिए। मैंने इस पेस्ट को चिकन में इस्तेमाल किया है। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो इसके जगह पर पनीर में भी इस पेस्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अच्छे से मिलाकर दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर पका लीजिए और ये देखिए हमारी सुपर डिलीशियस चिकन करी बन के रेडी हो जाएगी, एकदम रेस्टोरेंट और ढाबा स्टाइल। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। तो देखिए ना कितना आसान तरीका है होटल और रेस्टोरेंट का स्वाद देना अपने घर के खाने को ही। तो फिर होटल और रेस्टोरेंट और बाहर का खाना क्यों खाएं। तो आई होप ये टिप आपको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कभी-कभी ऐसा लगता है मसाला फिश फ्राई बनाना बहुत मुश्किल का काम है और जब भी हम मसाला फिश फ्राई बनाने के लिए सोचते हैं तो सोचते हैं कौन-कौन से मसालों का यूज करें कि मसाला फिश फ्राई सुपर डिलीशियस बने। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में डाल दीजिए सरसों, लहसुन, धनिया, जीरा, काली मिर्च, अदरक, हरी मिर्च, थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को पीस लीजिए और इस तरीके से एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार कर लीजिए। फिश को पहले ही अच्छे से धो करके रख लीजिए और सारा पानी रिलीज कर लीजिए, मतलब पानी बिल्कुल भी फिश में नहीं रहना चाहिए। अब इसमें पिसा हुआ मसाला पेस्ट ऐड कर लीजिए, फिर इसमें ड्राई मसाले भी डाल दीजिए, गरम मसाला, लाल मिर्च, थोड़ा सा हल्दी और स्वाद अनुसार नमक।
चटपटा
चटपटा फ्लेवर देने के लिए इसमें नींबू का रस या फिर आमचूर पाउडर जरूर डालिए। अच्छे से मिलाकर पंद्रह से बीस मिनट के लिए साइड में रख दीजिए मैरिनेट होने के लिए। उसके बाद एक एक करके मैरिनेट किए हुए फिश के पीसेस गरम गरम तेल में ऐड कर लीजिए और इनको मीडियम फ्लेम पर एक तरफ से फ्राई होने दीजिए।
लिए।
जब एक तरफ से बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ऐसे हो जाएंगे तब इनको दूसरी तरफ पलट दीजिए और दूसरी तरफ से भी बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे, या फिर जब तक कि फिश दोनों तरफ बढ़िया से क्रिस्प ना हो जाए ऐसे। ये देखिए।
तो अब हम क्या करेंगे, ऐसे एक एक करके सारे फ़िश के पीसेज को निकाल लेंगे। तो देखिए कितना आसान तरीका है मसाला फ़िश फ्राई बनाने का और ये खाने में सुपर डिलीशियस लगता है। तो इस तरीके से जब मसाला फ़िश फ्राई बनाएंगे आपका मसाला फ़िश फ्राई बहुत डिलीशियस बनेगा। तो I hope ये टिप आपको बहुत पसंद आया होगा। कभी-कभी हमारे बच्चे जिद करने लगते हैं और होल एग खाना पसंद नहीं करते, मतलब कुछ-कुछ बच्चे होते हैं, सभी बच्चे नहीं। तो उससे बचने के लिए क्या करिए, एक अंडे में ऐसे दो भाग कर लीजिए और पीले वाले हिस्से को निकाल करके साइड में रख दीजिए और सफ़ेद वाले हिस्से को इस तरीके से कट कर लीजिए। ये देखिए, अब सफ़ेद वाले हिस्से को पहले गरम-गरम तेल में डाल करके बढ़िया से इनको सेलो फ्राई कर लीजिए। तो ज़्यादा फ्राई मत करिएगा, ऐसे सेलो फ्राई करने से इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। जैसे ही इस तरीके से फ्राई हो जाए तब निकाल लीजिए। अब अंडा करी बनाने के लिए जो भी आपने अपने मनपसंद मसालों को भूना है ना, उसी मसालों में पहले पानी डाल करके अच्छे से मिला लीजिए और ग्रेवी को ढक करके पाँच से दस मिनट तक पका लीजिए। उसके बाद फ्राई किए हुए सफ़ेद वाले अंडे डाल दीजिए, ऊपर से गरम मसाला और आमचूर पाउडर डाल दीजिए। इससे बहुत ही बढ़िया चटपटा सा फ्लेवर आएगा। अगर आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिलाकर मीडियम फ्लेम पर दस मिनट तक पका लीजिए। दस मिनट के बाद इसमें अंडे के पीले वाले हिस्से और थोड़ा सा हरा धनिया डालकर अच्छे से मिला लीजिए और लो फ्लेम पर इनको ढक करके तीन से चार मिनट तक पका लीजिए। उसके बाद गर्मा गर्म सर्व करें। बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी ये बहुत पसंद आएगा। तो इस टिप को फॉलो करके इस तरीके से एक बार अंडा करी जरूर बनाइएगा। इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। कभी-कभी ऐसा होता है जब भी हम चिकन पोटा कलेजी घर पर बनाते हैं तो उतना ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार नहीं होता है। तो उससे बचने के लिए क्या करिए, इसमें एक सौ ग्राम बोनलेस चिकन ऐड कर लीजिए। अब अपने फेवरेट भुने हुए मसालों के साथ इन तीनों को एक साथ ऐड कर लीजिए। अब लो टू मीडियम फ्लेम पर ढक करके पंद्रह से बीस मिनट तक पका लीजिए। पंद्रह से बीस मिनट पकाने के बाद एक बार अच्छे से चला लीजिए और गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। अब लास्ट में इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया डालकर अच्छे से मिला लीजिए और इसको डायरेक्ट गर्मा गर्म सर्व करिए। खाते समय हर बाइट में जब हरी मिर्च का टेस्ट आता है ना तो बहुत अमेजिंग लगता है। तो इस टिप को फॉलो करके चिकन पोटा कलेजी बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगा। तो I hope ये टिप आपको पसंद आया होगा।